श्री शिरडी साई सर्ब देव मंदिर में वर बधू को कैंट विधायक ने दिया आशीरवाद बरेली के श्री शिरडी साई सर्ब देव मंदिर श्याम गंज के महंद पंडित सुशील पाठक ने जानकारी देते हुए बताया बाबा श्याम को तीन दिसंबर को दो बर्श पूर्ण होने पर सोमवार को एक कन्या नेहा पुत्री, रामकिशोर निवासी सैधपुर, हाकिन्स बरेली का विवाह, खेमानंद सुपुत्र स्वर्गिये ओम प्रकाश का हिंदू बैदिक रीतिरिवाद से विवाह किया गया कैंट विधायक संजीव अगरवाल ने वर बधु को आशीरवाद दिया और वस्त्र भी दिये अब तक श्री शिरडी साई सेवा ट्रस्ट ग्यारहसो कन्याओं का विवाह कराया जा चुका है यहां का बहुत प्रितिष्ठित मंदिर और हमारे यहां के पुजारी पंडित सुशील पाठक जी पूरे मनुयोग से ठाकुर जी की सेवा करते हैं और पुन्ने और समाज को जोड़ने के काम करते रहते हैं इसी शंगला में आज इनका 1101 ना यह शुब विवाद करा रहे हैं बरवदू को आशीरवाद दे रहे हैं बहुत ही यह पुर्ण लाव पुर्ण का काम है कि बरवदू को आशीरवाद देना उनका विवाद संपन कराना इस सुब अफसर पर मुझे भी यह आने का उनको आशीरवाद देने का और उनके साथ इस विवाद में समलेत होने का सबाग पुरापता हुगा इसके लिए मैं पंडे सुशील पाड़क जी को बधाई देता हूँ और धन्यबाद देता हूँ बर्वदू को भी जीवन में बहुत खुशियां आए सुक्सान्ती सम्रद्धी हो इसकी शुक कामना है दन्यबाद देखे कल तीन तारीकों हमारे बाबा खाटू शाम को बैठे इस मंदीर में दो साल हो जाएंगे दो दूतिये बारतिक उस्ट्रप के उपलक्ष में आज एक कन्या का विभा कराया है अब तक 1100 कन्याओं का विभा स्रीडी साइंस एवा ट्रक्ष्ट करा चुका है जिसमें और प्रद्धी होई यह नहीं 1101 कन्याओं हो चुकी है आपको त्यान होगा 2015 और 2016 में हमें एक उपलब्दी मिली यहनि हमारे उत्तर प्रदेश के महमेहम राजिपाल दो बार आसिरवाद देने हमारे ट्रक्ष्ट के इस कारिकरम में विभाही कारिकरम में आ चुके हैं और कन्य पाहिल भी है चांदी की पाहिल भी है और जो राशन यानि बटिया है अपने घर जाएगी तो कम से कम 15 दिन 20 दिन का राशन आटा चावल डालें भी उसमें साथ में हैं कि वह वनागर खा सकती है इस तरह की विवस्ता फ़सला ने पुड़ा और सभी सामान यह मंदिर के भक और मंदिर की तरफ से उपहार सरूब दिया जाएगा